नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। सैटरडे आ चुका है और एक नए फूड ब्लॉग के साथ मैं अब आप सभी के सामने हाजिर हूँ। फूड ब्लॉग को इतना ढेर सारा प्यार देने के लिए आप सभी दर्शकों का धन्यवाद है। तो इसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम पहुँचे हैं छन्नी हिम्मत सेक्टर टू, जहां पर आप देख सकते हैं जिस रेस्टोरेंट में मैं हूं इसका नाम है एस्पेटो रेस्टोरेंट में, जहां पर आपको देसी घी में बना हुआ जो है यहां पर खाना मिलता है। तो क्या कुछ इस यहाँ पर ख़ास परोसा जाता है, आइए चलते हैं, करते हैं बात। लेकिन यहाँ पर जिस तरह से लोगों से बातचीत की और लोगों का ये कहना था कि देसी, शुद्ध देसी घी में बना हुआ खाना लोगों को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, क्योंकि आजकल जिस तरह से जंक फूड का ज़माना है तो ऐसे में लोग जो है जंक फूड खा खा कर बोर हो चुके हैं और अब पुराने तरीके से जो देसी घी में बना हुआ खाना है उसको खाना पसंद करते हैं। तो चलिए बातचीत करते हैं, जानते हैं। सर, आपका नाम?
मेरा नाम कुलदीप सिंह है।
आ, कब से आप इस रेस्टोरेंट में?
मुझे एक साल हो गया यहाँ पे।
तो देसी घी में बना हुआ देसी खाना बड़ा अलग कंसेप्ट है, ये क्या
जी जी हमारा ऐसे देसी डोगरी अम्बल है, राजमा है, Jammu के ट्रेडिशनल डिश है एक। तो जैसे गुच्छी थाली है, गुच्छी हमने सब्जी रखी हुई है, ये भी एक लोकल है, Jammu की है। और बहुत सारी चीज़ें जैसे माह चने की दाल है हमारी, बहुत सारी चीज़ें जो हम लोकल प्रमोट कर रहे हैं अपने खाने को। और जैसे कलाड़ी फुल्का है हमारा, बहुत सारी चीज़ें हमारी लोकल हैं।
मतलब ओवरऑल आप Jammu के डोगरा जो क्यूजीन है उसको प्रमोशन दे रहे हैं।
Jammu का खाना हम प्रमोट कर रहे हैं, जितना भी हमारा Jammu का खाना है। जी जी
तो लोग ज़्यादातर आके यहाँ पर क्या खाना पसंद करते हैं?
ज़्यादा से ज़्यादा राजमा चा, चावल भी चलता है हमारा, प्लस हमारा गुच्छी का भी काफ़ी चल रहा है, कटहल चल रहा है हमारा, साग डोडा चलेगा, वो सीजनली आइटम है, वो भी आ जाएगी। तो बहुत सारी आइटम है हमारी जो चलती है ये, जैसे गुच्छी की सब्जी है, ये बहुत चलती है हमारी। जी जी
तो रेस्टोरेंट का नाम एस्पेटो है, इंग्लिश नाम है, लेकिन खाना आपको यहाँ पर देसी मिलेगा और वो भी डोगरा क्यूजीन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। गुच्छी जो बहुत ही फेमस है और जो बहुत महंगी होती है उसे भी आप यहाँ पर आके ट्राई कर सकते हैं। जैसे इस समय कटहल का सीज़न है, क्योंकि बरसातों के सीज़न में कटहल बहुत ज़्यादा लोग खाना पसंद करते हैं, तो ऐसे आप कटहल अगर घर पर नहीं बनाना चाहते, रेस्टोरेंट में जाके इंजॉय करना चाहते हैं, तो I think Channi Himmat sector two में एस्पेटो रेस्टोरेंट है, जहाँ पर आप कटहल की सब्ज़ी को एंजॉय कर सकते हैं। चाहे आप फैमिली के साथ डिनर कर, करने आना हो या आपको लंच पर आना हो, तो I think ये एक आपके लिए परफेक्ट जगह है। कॉस्ट की अगर बात की जाए, क्योंकि गुच्छी बहुत महंगी होती है, तो उसका क्या पॉकेट फ्रेंडली यहाँ पर कॉस्ट है?
जी बिरयानी हमारी सिक्स फिफ्टी तक है, तो सब्जी है वो भी सेम ही रेट पे। वैसे राजमा राइस में वन फिफ्टी की है, अम्बल है वन वन फिफ्टी का है, वन ट्वेंटी का हाफ है। हमने हाफ भी रखा हुआ है कि कोई सिंगल पर्सन आता है उसके लिए हमने एक ऑप्शन रखा हुआ हाफ फुल का। वेज में मैक्सिमम होता नहीं है कहीं भी हाफ फुल, पोर्शन वाइज होता है। हमने एक ऑप्शन रखा है जैसे सिंगल पर्सन आता है उसके लिए हमने हाफ का पोर्शन भी रखा हुआ है एक, कि उसको ज़्यादा ना लगे कि हमारे खाना वेस्ट हो रहा है, कि हमने एक उसके लिए एक सुविधा रखी हुई है हाफ फुल की।
तो क्या ये वेजिटेरियन है या नॉन वेज भी मिलता है?
ये प्रॉपरली वेजिटेरियन है, जहाँ पे नॉन वेज का कोई नाम भी नहीं लेते हैं। प्रॉपरली हमारे जो ओनर हैं वो प्योर वेजिटेरियन है और नॉन वेज की प्रॉपर्टी में पाँव भी नहीं रखते हैं, इसलिए हमारा जो भी है जितने भी आउटलेट है प्रॉपरली वेजिटेरियन है।
तो एस्पेटो के जितने भी आउटलेट है वहाँ पर आपको वेजिटेरियन खाना ही मिलेगा और साथ ही साथ वो भी जानते हैं जंक फूड के लिए भी लोग काफ़ी ज़्यादा दीवाने होते हैं, क्या उसके लिए भी आपने कुछ आइटम्स रखी हैं?
हाँ, हमारा जैसे पिज़्ज़े हैं, हमारा अपना बेस है, हम किसी से परचेज़ नहीं करते हैं, हमारा मल्टीग्रेन बेस है, बेस है अपना। पिज़्ज़े भी हैं, रैप है हमारे पास, रोल है, हमारी अपनी थ्योरी है उसमें।
तो ड्रिंक्स में मैं देख रही हूँ पीछे बड़ी अच्छी सी बॉटल्स लगी हुई हैं मोहितो वगैरह के लिए।
तो है कैनबरी है, बहुत सारे हैं, क्राको ब्रू है हमारे पास, ब्लड रेंज है, काफ़ी आइटम है हमारे इसमें। जी।
तो आपको यहाँ पर सिर्फ देसी घी में बना हुआ देसी खाना ही नहीं मिलेगा, आपको यहाँ पर जंक फूड भी जैसे पिज़्ज़ा जो है जिसकी बेस ये खुद तैयार करते हैं और अपनी बेस तैयार किए हुए आपको पिज़्ज़ा भी यहाँ पर खाने को मिलेगा। साथ में आप पीछे मेरे देख सकते हैं यहाँ पर आपको ड्रिंक्स के लिए बड़े अच्छे फ्लेवर्स मिल जाएंगे, चाहे आप मोहितो पीना चाहें या आप मॉकटेल पीना चाहें तो बड़े सारे फ्लेवर्स और साथ ही साथ कॉफ़ी की खुशबू आ रही है। तो अगर आप थोड़ी सी नज़र दौड़ाएँ तो यहाँ पर कॉफ़ी मशीन भी लगी हुई है और जो बीन्स हैं उसे खुद क्रश किया जाता है और उसी टाइम आपको जो है इंस्टेंट कॉफ़ी भी मिलेगी। तो अगर आप देसी घी में बने हुए खाने को पसंद करते हैं और खाना चाहते हैं कटहल की सब्ज़ी और बहुत राजमा चावल, तो यहाँ पर आप, आप अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ आ सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आजकल जंक फूड जो है लोग उससे परे होते चले जा रहे हैं और ऑथेंटिक फूड की तरफ जो है वो ज़्यादा अब रुख कर रहे हैं। तो I think अगर आप ऑथेंटिक फूड के शौकीन हैं तो ये जगह आपके लिए बहुत ही आ, सही जगह है। और अगर एम्बियंस की बात करें तो पूरा वुडन एम्बियंस यहाँ पर बनाया गया है और जहाँ आप यहाँ पर आते हैं तो बड़ा ही एक शांति सा माहौल आपको देखने को नज़र आएगा। आप देख सकते हैं पिक्चर्स में कि किस तरह से ग्रीनरी को भी यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी गई है। शुद्ध शाकाहारी ये रेस्टोरेंट है और अगर अंदर बैठने की जगह की बात की जाए तो जगह भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो ओवरऑल ये रेस्टोरेंट आपके लिए किफ़ायती रेस्टोरेंट है जहाँ पर आप कम बजट में अपने मील को, चाहे डिनर हो या लंच हो, एंजॉय कर सकते हैं। तो ये रेस्टोरेंट आपके आपको कैसा लगा, क्या रेटिंग देंगे आप इस रेस्टोरेंट को, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन फिर से एक बार कहूँगी कि अगर आप डोगरी क्यूजीन के शौकीन हैं तो ये रेस्टोरेंट आपके लिए परफेक्ट है, क्योंकि देसी घी में बना हुआ देसी खाना आपको यहाँ पर परोसने को मिलेगा और आप इस खाने को एंजॉय करेंगे, साथ ही साथ आप जंक फूड भी एंजॉय कर सकते हैं। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे इस वीडियो के बारे में, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। कैमरामैन अजय जाडू के साथ मैं नीतू सिंह, GreaterJammu के लिए धन्यवाद।